Hey guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी barfi बनाने वाले हैं, क्योंकि इसे हम बिना चीनी के बनाने वाले हैं। और हाँ, इसे हर उम्र का जो आदमी है वो खा सकता है। बहुत आसानी से बनने वाली रेसिपी है और इसे किसी भी फेस्टिवल में आप घर पे आसानी से बना सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही परफेक्ट, हलवाई जैसी परफेक्ट barfi बनने वाली है। और हाँ, इसे हम मावा से नहीं बनाएंगे, कोई चाशनी बनाने का झंझट नहीं है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
Hey guys, welcome back to my channel. अगर आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आती हैं और हलवाई वाली वीडियोस आप देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन दिया हुआ है सब्सक्राइब का, सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है उसको भी जरूर दबा लेना, ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस डेली मिलती रहे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखते रहना।
तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सी वाला जार चाहिए हमें, जिसमें हम डालेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे कोकोनट पाउडर, जो डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर होता है मार्केट वाला, वो आधा कप मैंने यहाँ पे डाला है। और एक चौथाई कप कुछ यहाँ पे मगज़ डाला है मैंने। मगज़ की जगह आप एक काजू बादाम भी ले सकते हो। और आधा कप ही डाला है मिल्क पाउडर। अब इन तीनों को अच्छे से हमें पीस लेना है, उसके बाद एक पाउडर जैसा यहाँ पे रेडी हो जाएगा। इसमें कोई ड्राई फ्रूट, काजू बादाम वगैरह भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। और सिर्फ एक गिलास दूध से ये रेसिपी बनने वाली है, तो एक गिलास दूध यानी कि एक कप मान सकते हो आप, एक कप दूध लिया है। अगर एम एल में बताऊं तो ये ढाई सौ एम एल के करीब है, ढाई सौ से तीन सौ एम एल के करीब होता है एक गिलास दूध। और उसके बाद हमें एक कढ़ाई में डालना है और आधा कप यानी कि हंड्रेड ग्राम के करीब हम इसमें गुड़ का यूज़ करेंगे। गुड़ को अच्छे से मेल्ट करना है। अच्छा, गुड़ डाल के आप दूध को बहुत ज़्यादा उबालना मत, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, गुड़ डाल के जब हम दूध को उबालते हैं ना, तो दूध जो है वो फट जाता है। तो इस वजह से आप इसको उबाल मत आने दें, बस गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखें और गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने दें। तो देखिए, गुड़ को अच्छे से कर लिया है मेल्ट। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमने ये पीस के मटेरियल रखा है ना, उसे हम डाल देंगे यहाँ पे। आप इसमें कोकोनट की जगह पे आप कोई भी ड्राई फ्रूट का पाउडर यूज़ कर सकते हो। मतलब काफ़ी सारे ड्राई फ्रूट को मिक्स करके उसको पीस लें और उसका पाउडर आप यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे कोकोनट का यूज़ किया है क्योंकि कोकोनट बहुत आसानी से लोगों के पास मिल जाता है और सभी के घरों में होता ही है। थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाला है। उसके बाद इसे हमें कम से कम दस बारह मिनट के लिए पकाना है ताकि इसका जो कलर है थोड़ा सा ब्राउन भी हो जाए और थोड़ा टेस्ट भी बढ़ जाएगा। दस बारह मिनट के बाद यहाँ पे हम देखेंगे काफ़ी अच्छे से जो डो है वो बिल्कुल भी पैन में चिपक नहीं रहा और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो मैंने यहाँ पे कोई कलर वगैरह नहीं डाला है, बस थोड़ा सा इसको पकाते पकाते ही ऐसा ब्राउन हो गया है। बाकी कुछ गुड़ का काम था तो गुड़ भी इसी कलर का था, तो उस वजह से ऐसे दिखाई दे रहा है। बाकी अगर ऐसा ना भी दिखाई दे तभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट टेस्टी ही barfi बनेगी। ये देखिए, और इसे पकाने से क्या होता है, ज़्यादा पकाया हमने इसे तो इसका मतलब है टेस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुका है। ऐसे छोटा सा बॉल बना के देखना है, अगर ऐसे बॉल बन रहा है आपके हाथ में नहीं चिपक रहा तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है सेट होने के लिए barfi वाली ट्रे में।
अब यहाँ पे कोई भी barfi ट्रे या फिर कोई केक टिन ले सकते हो या फिर कुछ भी आप ले सकते हो यहाँ पे इस barfi को सेट करने के लिए। मैंने यहाँ पे बटर पेपर लगाया है। बटर पेपर से क्या रहेगा कि बहुत आसानी से इसे हम डीमोल्ड कर पाएंगे। इसको पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखिए, अब इसे हमें बिल्कुल अच्छे तरीके से सेट कर देना है। बिल्कुल आप इसको अच्छे से फैला दें, जितना भी मोटा पतला मोटाई वगैरह चौड़ाई वगैरह जितना भी आपको रखना हो उस हिसाब से रख भी सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा कटे हुए ड्राई फ्रूट, पिस्ता, बादाम वगैरह जो भी मेरे पास था वो हम यहाँ पे डाल देते हैं। उसके बाद इसे अच्छे तरीके से दो तीन घंटे के लिए रख देना है। दो तीन घंटे तक आप इसे सेट होने दें ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। तब तक आपको क्या करना है, अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे ऐसे लाल रंग का बटन सब्सक्राइब वाला दिखाई दे रहा होगा, सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी होगी उसको भी ऐसे ऑल पे कर लेना ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस मिलती रहे डेली। और उसके बाद जब दो घंटे हो जाएं तो दो घंटे के बाद हम अपनी barfi को कट करेंगे। Barfi का कलर जो है वो थोड़ा सा और डार्क हो चुका है, देखने में ऐसा लग रहा है, पता नहीं कैमरे से ऐसा लग रहा है कि पता नहीं ऐसे हो भी गया है, मुझे नहीं पता। लेकिन हाँ, ये देखिए, जब हम इसे निकाल लेंगे, डीमोल्ड करेंगे और उसका बटर पेपर जो हटा देंगे, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। पीसेस में कट कर लेंगे, जो भी पीसेस आपको जैसा भी पसंद हो। यहाँ पे आप ट्रायंगल भी कट कर सकते हो, ऐसी बात नहीं है। मैं यहाँ पे ज़्यादातर स्क्वायर में इसलिए कट कर रहा हूँ क्योंकि मार्केट में जब हम लोग बनाते हैं ना, हलवाई की दुकान पे जब बनाते हैं तो वहाँ पे ऐसे ही पीसेस ज़्यादातर काटते हैं, लेकिन वहाँ पे थोड़ी बड़ी बड़ी क्वांटिटी में बनाना पड़ता है। यहाँ पे बहुत छोटा क्वांटिटी में आप सभी को दिखा रहा हूँ। आपको बड़ी वाली क्वांटिटी भी अगर देखनी है तो पहले की वीडियो जो मेरी आप देखेंगे, बड़ी बड़ी क्वांटिटीज़ की मैंने अपलोड की हुई है। ये देखिए हमारी barfi जो है कितनी सॉफ्ट और कितनी परफेक्ट है, और ऊपर से आप देख ही सकते हो कलर कैसा दिख रहा है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और परफेक्ट दिखाई दे रही है हमारी barfi, और अंदर से दानेदार भी है। आप यहाँ पे देख सकते हो कोकोनट है, इस वजह से दानेदार है। बाकी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इस barfi को बनाने में, और इससे बच्चे बूढ़े जवान कोई भी खा सकता है। ये देखिए, तो इसमें हमने ज़्यादा घी का यूज़ नहीं किया, ज़्यादा चीज़ों का यूज़ नहीं किया, तो इस वजह से आप आसानी से घर पे इसे बना पाएंगे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो दोस्तों कैसी लगी आप सभी को वीडियो? अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी तो जो नीचे कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हैं कैसी लगी और कौन-कौन सी रेसिपी आगे भी बनानी है वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो जल्दी से जल्दी मैं अपलोड कर दूंगा। बाकी अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बगल में घंटी वाला बटन है ना उसको भी जरूर दबा लेना, ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस मिलती रहे और आगे भी मैं अपलोड करता रहूंगा video. Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।